दोस्तों, आज मैं आपको एक कहानी के माध्यम से बताऊंगा कि कैसे आप अपने मन को शांत कर सकते हैं। एक समय की बात है, भगवान गौतम बुद्ध अपने शिष्य को उपदेश दे रहे थे। कह रहे थे कि एक सेठ के पास बहुत ही धन और संपत्ति थी, किंतु फिर भी उसके मन को शांति नहीं थी। एक दिन किसी व्यक्ति ने उसे बताया कि अमूल नगर में एक साधु रहते हैं, वह लोगों को ऐसे सिद्धि देते हैं जिससे वह मन चाही वस्तु प्राप्त कर सकते हैं। सेठ ने उस साधु के पास गया और बोला, महाराज, मेरे पास बहुत पैसा है, लेकिन मन को शांति नहीं है। साधु ने कहा कि बेटा, जैसा भी मैं करूं उसे चुपचाप देखते रहना और इससे तुम्हारे मन को शांति मिलेगी। अगले दिन साधु ने सेठ को कड़ी धूप में बैठाया रखा और खुद साधु कुटिया में चले गए। सेठ गर्मी से बेहाल हो गया, मगर चुप रहा। दूसरे दिन साधु ने उसे कुछ खाने पीने को नहीं दिया और खुद तरह तरह के पकवान खाते रहे। सेठ इस दिन भी चुपचाप बैठा रहा। तीसरे दिन सेठ वहां से गुस्से से जाने लगे तो साधु बोला, क्यों, क्या हुआ? इस बात पर सेठ बोलता है, महाराज, मैं यहाँ बड़ी आशा लेकर आया था, किंतु मुझे यहाँ निराशा मिली। इस बात के उत्तर पर साधु ने कहा, मैंने तो तुम्हें शांति की युक्त बता दिया पहले ही दिन, जब मैंने तुम्हें धूप में बैठने के लिए कहा और मैं स्वयं कुटिया में गया तो तुम्हें बताया कि मेरा छाया तुम्हारे किसी भी काम का नहीं आएगा। तो मैंने तुम्हें बताया कि मेरा छाया तुम्हारे किसी भी काम का नहीं है, यह तुम्हें समझ नहीं आया तो मैंने तुम्हें भूखा रखा और खुद भरपेट भोजन किया। फिर मैंने तुम्हें यह समझाया कि मेरी साधना से तुम्हें सिद्धि नहीं मिलेगी, उसी तरह तुम्हें शांति भी अपनी मेहनत और पुरुषार्थ से ही मिलेगी। मैं तुम्हारे मन को शांत नहीं कर सकता, उसके लिए तुम्हें खुद ही मन की शांति प्रदान करने वाले काम करने होंगे। यह सब सुनकर सेठ की आंखें खुल गई और वह साधु से आशीर्वाद लेकर अपने घर चल गया। दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि आपकी परेशानी सिर्फ आपके मन की एक स्थिति है। इससे छुटकारा पाने के लिए मन को शांत रखते हुए सही उपायों पर काम आपको ही करना होगा। तो दोस्तों, आपको यह गौतम बुद्ध का उपदेश कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको उपदेश पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।